Satlok Dham tv को सब्सक्राइब जरूर करें।
बहन जी नमस्कार।
नमस्कार सर।
क्या नाम है आपका?
भगतमती सरला,
कहाँ से आए हैं आप?
मंडी हिमाचल प्रदेश से,
Sant rampal जी महाराज से नाम दीक्षा कब लिया आपने?
सितंबर 2011 में सर।
आप हिमाचल प्रदेश से बिलोंग करते हैं, आपने Sant rampal जी महाराज से नाम दीक्षा कैसे ली?
सर मेरे भगत जी ने टीवी में गुरु जी का सत्संग देखा, फिर उसको देखने के बाद उन्होंने ज्ञान गंगा पुस्तक हरियाणा से मंगवाई, हिसार से। फिर उसको पढ़ के हम एक महीने के बाद हिसार चले गए।
Sant rampal जी महाराज की कौन सी बात आपको ऐसी लगी कि आपको लगा कि ये कुछ अलग बात है और आपको लगा कि हाँ मुझे यही बातें बताने वाला संत चाहिए?
हाँ जी, उनकी मर्यादाएं शास्त्रों के अनुसार ज्ञान ये सब देख के, उनकी मर्यादाएं नियम उनको देख के और शास्त्र के अनुसार उन्होंने जो ज्ञान बताया उसके आधार पर हमें लगा कि नहीं वही परमात्मा है जिनकी हमें तलाश थी।
इस हिंदुस्तान में हजारों धर्मगुरु हैं, कि आपको नहीं लगता कि और भी बहुत सारे धर्मगुरु हैं जो शास्त्रों के अनुसार भक्ति बताते हैं?
नहीं जी, बिल्कुल लगता, क्योंकि हमने पहले भी नाम दीक्षा ली हुई थी परमहंस संत से, तो वहाँ हमें कुछ नहीं ऐसा मिला जो हमें सुख नहीं था, हम दुखी थे, हमें देवी देवता की भक्ति भी करते थे, किसी से हमें कोई सुख नहीं मिला जी, ना आर्थिक ना मानसिक।
Sant rampal जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको क्या लाभ हुआ?
बहुत लाभ मिले सर, बहुत लाभ, जिनकी हमें गिनती नहीं कर सकते, ठीक है ना सर। इतने लाभ मिले कि उस दिन से हम इतने सुखी हैं, जो हम पहले बाद में सोचते हैं वो पहले हुआ हुआ पाया, पाया जाता है।
Sant rampal जी महाराज से नाम दीक्षा क्यों लेनी चाहिए?
क्योंकि सर वो जो है मोक्ष का रास्ता है, शास्त्र के अनुसार भक्ति है, उसने हमने उस रास्ते से, उस भक्ति से हमें सतलोक जाना है और यहाँ भी हमें सुख सुविधा मिलती है। जब से हम वहाँ जुड़े हैं तो परमात्मा ने हमें, मेरे को बहुत बड़ी बीमारी थी, जैसे पेट में दर्द होती थी, बहुत ज़्यादा दर्द होती थी सर, पहले भी होती थी, परंतु जब आश्रम में गए तो उससे थोड़ा राहत हो गई थी। परंतु उसके बाद जब दो साल पहले की बात है, साल पहले की बात है कि मेरे पेट में बहुत ज़्यादा दर्द हो गई सर। जब मैं बहुत बीमार हो गई, मेरे पेट में इतनी दर्द हो गई सर, इतनी दर्द हो गई, ऐसा नहीं है कि मैं मरने वाली थी सर, मर चुकी हूँ। और सारे परिवार वाले जो है मेरे आसपास बैठे हैं और रात को इतनी दर्द भयानक हो गई, मैं भयानक हो गई कि सभी डर गए कि इसको क्या हो गया। मेरे को पूरी रात होश नहीं थी और जब मेरे को इतनी दर्द शुरू हो गई तो मैं गुरु जी के तस्वीर की तरफ देखती हूँ और बोलती हूँ, परमात्मा जैसा आप करेंगे वैसा ठीक है। और मेरे को पूरी रात कोई पता नहीं था कि मैं मेरे हिसाब से तो मैं मर चुकी थी। और सुबह जब मैं आँख, जब मेरे को होश आया, मैंने देखा तो मैंने देखा कि परमात्मा ने आपने मेरे को बचा दिया। मेरे को एक दिन जैसे हमारे, मेरे पति जो है भक्त जी है, उनके पेट में बहुत ज़्यादा दर्द हो गई सर। तो उस उस टाइम कौन बचाया था, किसने बचाया था उनको? परमात्मा kabir साहब ही दर्शन दे के जो है उनको बिल्कुल जीवित कर दिया मरे हुए को जी। और बात दूसरी ऐसी है कि हमारे घर में जैसे नया नया मकान बना था, उसके पीछे एक दीवार थी और आठ फुट लंबी दीवार थी सर। और हम दोनों ही चार बजे सुबह रात को जैसे नित्यम सुबह लगाया था, तो हम भगत जी पहले चले गए, फिर बाद में मेरे मैं भी चली गई। तो जब वो पीछे खो खोद रहे थे, दीवार के नीचे झुक रहे झुके हुए थे, तो मैंने टॉर्च पकड़ी हुई थी सर, और उस पूरी दीवार सात आठ फुट जो है भगत जी के सिर पे आ गई सर, और उनको कुछ नहीं हुआ। जो दीवार पक्की थी उनके सिर पे आ गई और मैं घबरा गई और मैंने बोला देखो ये क्या हो गया, परंतु और परमात्मा के नित्य लगा हुआ था और वो दीवार ऐसी जैसे फूल की तरह, वो उनको कुछ नहीं हुआ, एक जख्म तक नहीं आया सर। और मेरे सारों चारों तरफ से टांगों के पास आसपास पत्थर ही पत्थर गिर गए। और भगत जी को मैंने ऐसे किया, एक ऐसे इशारा किया जैसे मान लो उन्होंने गुरुजी गुरुजी ने जो है उनको पकड़ के पीछे कर दिया है, और दीवार फिर उसके बाद सारी ही जब वो पीछे हटे तो नीचे गिर गई सर। और मेरे टांगे बिल्कुल सुरक्षित, उन्होंने सोचा कि इसकी टांगे बस टूट चुकी है, परंतु मेरी टांगे बिल्कुल भी खरोच तक नहीं आई सर। और वो परमात्मा का ही चमत्कार है जो मरे हुए को जिंदा करते हैं। उस दिन हमारी निश्चित मौत थी सर, निश्चित मौत थी। और हम देख, हमने निश्चित मौत हमने इतने नज़दीक से देखी सर कि हमारे आगे जो है मौत है, और हमें परमात्मा ने आके बचा लिया है। वो परमात्मा है सर, परमात्मा ने जीवन दान दे दिया। और आप क्या लाभ बोल रहे हो? सतलोक का रास्ता परमात्मा बताते हैं, मरे हुए को जिंदा करते हैं, और ऐसे वो परमात्मा नहीं और क्या है। संत रामपाल जी महाराज जी के भेष में kabir साहब ही परमात्मा के रूप में यहाँ आए हैं।
बहन जी, जो विवाहित महिलाएं होती हैं उनके लिए सबसे बड़ी समस्या ये होती है कि वो स्वयं तो स्वस्थ होती है, लेकिन जो उनके पति होते हैं वो किसी न किसी प्रकार का नशा करते हैं और उसकी पूरी लाइफ को बर्बाद कर देते हैं। महिला का पूरा जीवन कष्ट में बीतता है। लेकिन जब हमने संत रामपाल जी महाराज के समर्थकों से बात की तो उनका कहना था कि जो भी संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेता है वो कोई भी किसी प्रकार का नशा करता है वो छूट जाते हैं। इस प्रकार के कोई अनुभव रहे हैं? क्या आपके पति भी कोई इस प्रकार का नशा करते थे और संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद उन्होंने नशा छोड़ दिया हो?
सर नशा तो नहीं करते थे, वो तो पहले से ही परमात्मा की शरण में, मतलब परमात्मा ने पहले से ही बख्श रखा था, ऐसे संतों के पास लगे हुए थे कि नशा तो पहले बचपन से नहीं करते थे सर। और परंतु ऐसा कि हम दुखी बहुत थे, मानसिक रूप से दुखी थे, शारीरिक रूप से दुखी थे, रोग थे, बीमारियां थी, परंतु जब से गुरु जी की शरण में गए हैं तो बीमारियां उस दिन से बिल्कुल नहीं है। बच्चे बीमार नहीं होते, बच्चे बीमार होते हैं दंडवत करते हैं, गुरु जी की चरणामृत लेते हैं और तब भी ठीक हो जाते हैं।
आपने हिमाचल प्रदेश से दूर हरियाणा में संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा ली। क्या हिमाचल प्रदेश में साधु संतों की कमी थी जो आपने संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा ली?
सर, साधु संत तो बहुत फिरते हैं, बहुत संत साधु संत हैं, परंतु साधु संत का मतलब ऐसा नहीं है कि वो परमात्मा जैसी ऐसी भक्ति नहीं दे रहे हैं। शास्त्र के अनुसार हमें वो वो ज्ञान नहीं दे रहे हैं, हमें कोई ज्ञान नहीं हो रहा है, तो वो ऐसे ही बकवास करते हैं, तो उसके उनके कहने पे हमें कुछ नहीं मिल रहा है, सुख नहीं मिल रहा है, कोई शांति नहीं है, कोई धार्मिक हमारी कोई जो ज्ञान है, जो सतलोक का रास्ता वो नहीं हमें मिल रहा है, तो, तो ज्ञान हमारे पास नहीं है, हमारे पास हमें सुख नहीं है, तो हमें उन साधुओं से क्या लेना है।
ऐसा भी सुनने में आता है कि संत रामपाल जी महाराज के आश्रम में महिलाओं के बाथरूम के अंदर कैमरे लगे थे, महिलाओं को दूध से नहलाया जाता था और भी बहुत सारी ऐसी बातें सुनने को मिलती है। आप संत रामपाल जी महाराज से जुड़े हुए हैं, आपने संत रामपाल जी महाराज को बहुत ही नज़दीकी से देखा है, जाना है। आप इन आरोपों के बारे में क्या कहना चाहेंगे?
परमात्मा ऐसी बात नहीं है सर, आपने जो सुना है वो बहुत गलत है, क्योंकि हम आश्रम में रहते थे सर, वहाँ ऐसा कुछ नहीं था। जो आपने मेरे से क्वेश्चन पूछा उससे मैं बहुत दुखी हूँ, इसलिए दुखी हूँ, इसलिए दुखी हो रही हूँ क्योंकि ऐसा कुछ नहीं था। जो गुरुजी के आगे, जो गुरुजी को आरोप लगाए, जो ऐसे कि ऐसा था, ऐसे कैमरे थे, ऐसा कुछ नहीं था सर। वो बिल्कुल झूठ बोल रहे हैं, मीडिया वाला जो भी बता रहे हैं वो बिल्कुल झूठ है, ऐसा कुछ नहीं है। वो तो परमात्मा है, वहाँ सब कुछ फ्री मिलता था, वहाँ कोई कैमरे नहीं लगे थे सर। हम तो जाते थे महीने में दो बार भी जाते थे, तीन बार भी परमात्मा कृपा करते थे। ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है।
क्या आपके साथ आपके पति, आपके बच्चे भी जाते थे?
हाँ सर, हमारा पूरा परिवार जाता था, पूरा परिवार जाता था, ऐसा नहीं था। परंतु जो ज्ञान को फैला रहे हैं, एक दिन मेरे को, हमें पूरा विश्वास है अपने परमात्मा पे कि वो सही करेंगे, एक दिन सही करेंगे और सच जो है सामने आएगा सर। ये झूठ है, बिल्कुल झूठ है। इसमें जो बुला, जो गलत बोल रहा है वो पछताएंगे सर।
आप लोग लगातार जंतर मंतर पर बैठे हैं, लगभग तीन साल हो गए हैं, संत रामपाल जी महाराज को रिहा करो की मांग कर रहे हैं, लेकिन सरकार द्वारा आपकी मांगों को अनदेखा किया जा रहा है, दरकिनार किया जा रहा है। आप क्या कहना चाहेंगी?
सरकार को चाहिए कि वो जो गुरुजी के ऊपर इतने झूठे झूठे केस लगाए हैं उनको वापस ले, सीबीआई जांच करा, हमारे गुरुजी को जल्दी जल्दी बाहर करें।
आपके हिमाचल प्रदेश से भी बहुत से ऐसे व्यक्ति हैं जो संत रामपाल जी महाराज के आश्रम में मौजूद थे और उनके ऊपर भी देशद्रोह जैसे आरोप लगे और उनको भी जेल में डाला गया। क्या कहना चाहेंगे आप उन लोगों के बारे में? क्या उन्होंने ऐसा कोई कार्य किया जिनके लिए उनको जेल में डाला जाना चाहिए?
नहीं सर, कुछ नहीं किया था। वो तो आश्रम में बैठे थे। जब अपने आंगन में, अपने घर में बैठा है कोई, तो कोई दूसरा आके अगर कोई हंगामा कर दे, कोई गोली बारी बारूद कर दे, तो गलती घर में बैठे की नहीं है। घर में तो बैठा है आदमी, तो सब बैठते हैं अपने घर में। तो अगर कोई आगे से आ रहा है और अपने हमला कर रहा है और हम हाथ जोड़ के खड़े हैं, तो गलती किसकी है? प्रशासन की गलती है। परंतु फिर भी प्रशासन को क्या कर रहा है, प्रशासन जो है अपनी गलती को नहीं मान के हम लोगों के जो ईमानदार लोग हैं, जो परमात्मा ने बताया कि अगर आपको कोई मारता है तो आपने हाथ जोड़ के उसके आगे नतमस्तक होना है, आपने हाथ नहीं उठाना है। हम हम गाली तक नहीं दे सकते सर, हमारी इतनी मर्यादा है, परमात्मा ने बताई हमें। तो परमात्मा ने यहाँ सतलोक की तरह हमें बहुत सुख दिया है, परंतु उन्होंने ऐसा हमारे ऊपर अत्याचार किए सर, वो बहुत गलत है, बहुत ही गलत है सर।
लाखों की तादाद में अभी भी श्रद्धालु Sant rampal जी महाराज से जुड़ रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं मीडिया की खबरों का असर लोगों के जहन में है कि कुछ ना कुछ तो सच है ही, अगर हंड्रेड परसेंट नहीं है तो दस बीस प्रतिशत तो है ही। तो आप लोग उन लोगों को कैसे समझाएंगे?
मैं उन लोगों को हम जैसे गांव-गांव में सर, शहर-शहर में, हर डिस्ट्रिक्ट में, हर ज़िले में प्रचार कर रहे हैं कि ज्ञान गंगा का प्रचार है, उस ज्ञान गंगा को पढ़ो और सच्चाई जानो। सच्चाई एक दिन सामने आएगी। सारा मीडिया झूठ बोल रहा है, कोई भी एक भी बात गलत, एक ही बात जो है सही नहीं है, सब झूठ पे झूठ बोला जा रहा है।
आखिर आप लोगों का क्या स्वार्थ है कि आप लोगों को समझाते हैं, शहर शहर जाकर आप प्रचार करते हैं, ज्ञान गंगा की पुस्तक बांटते हैं, आपको क्या मिलता है? क्या आपका स्वार्थ है? आप मीडिया के सामने भी Interview दे रहे हैं, शहर शहर जाके किताबें बांट रहे हैं, यहाँ तक कि आप लोगों के विरोध का भी सामना करते हैं। तो आप लोग इतना संघर्ष कर रहे हैं, आप लोगों का क्या स्वार्थ है इसमें?
हमारा कोई स्वार्थ नहीं है सर।
बगैर स्वार्थ के लिए आज के दिन कोई व्यक्ति काम करता ही नहीं है।
हाँ जी, आप ठीक बोल रहे हैं, क्योंकि आजकल ऐसा ही माहौल है। अब हर स्वार्थ के बिना जो व्यक्ति कोई कुछ नहीं करता, परंतु परमात्मा ने हमें ज्ञान दिया है, ये ज्ञान सही है, क्योंकि हम पता नहीं कितने असंख्य जन्म से भटकते हुए आ रहे हैं, पूरे मानव समाज जो है भटकते हुए आ रहा है। अगर उनको सही संत की हमें पहचान हो चुकी है कि परमात्मा इस धरती पे आए थे, हम उनको भी समझाना चाहते हैं कि वो भी परमात्मा का ज्ञान समझे और गुरु जी की शरण में आए।
बहुत बहुत धन्यवाद।
सच्चा।